ऑलराइट गाइस, तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से पॉलीमॉर्फिज्म को इम्प्लीमेंट किया जाता है। हमने देखा था कि पॉलीमॉर्फिज्म को C plus plus में दो तरह से हम लोग इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, एक कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म और एक रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म। जो compile time polymorphism C plus plus में है वो फंक्शन ओवरलोडिंग और ऑपरेटर ओवरलोडिंग की मदद से किया जाता है, यानी कि जो आपकी फंक्शन की बाइंडिंग है, यानी कि वो एड्रेस की बाइंडिंग जहाँ पर फंक्शन है। अगर आपका एक ऑब्जेक्ट है, अगर मान लो उसका मैंने ऐड फंक्शन कॉल करना है, तो वो ऐड फंक्शन कौन से एड्रेस वाले फंक्शन को कॉल करेगा। अब ऐड फंक्शन आपने हो सकता है 10 डिफाइन कर रखे हो, तो वो कौन से वाले को कॉल करेगा, इसके साथ उसकी जो बाइंडिंग है वो कब होनी है, कंपाइल टाइम पे होनी है, रन टाइम पे होनी है। इस हिसाब से हमने डिफाइन किया था कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म और रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म। हमने देखा था कंपाइल टाइम में डिसीजन ले लिया जाता है कंपाइलर द्वारा और बाइंडिंग कर दी जाती है उस एड्रेस पर, फंक्शन के उस एड्रेस पर जिसको वो रन करने वाला है, फंक्शन ओवरलोडिंग के केस में और ऑपरेटर ओवरलोडिंग के केस में। लेकिन रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब ये होता है कि जब प्रोग्राम रन होता है उसके बाद डिसाइड होता है, यानी कि बाइंडिंग लेट होती है और उसको लेट बाइंडिंग भी बोलते हैं इसीलिए। और हमारा जो कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म है जो कि हम फंक्शन ओवरलोडिंग और ऑपरेटर ओवरलोडिंग से अचीव करते हैं, उसको अर्ली बाइंडिंग भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये तो हमने देख लिया था, काफ़ी डिटेल में देख लिया था, लेकिन वर्चुअल फंक्शंस और रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म समझने के लिए अब हम लोग एक नया कॉन्सेप्ट देखेंगे जो कि क्या है, पॉइंटर्स टू डिराइव्ड क्लास। तो मैं यहाँ पर एक ट्यूटोरियल 55.cpp बना रहा हूँ और मैंने आपको सोर्स कोड वगैरह सारा दे दिया है। अगर आप लोग को नहीं पता तो ये प्लेलिस्ट है, इसको एक्सेस कर लेना ज़रूर से, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क, यहाँ क्लिक करके सेव, इसको ज़रूर कर लेना यहाँ क्लिक करके। और जहाँ बात रहती है इसके सोर्स कोड की, तो वैसे तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, बट इन केस मैं ना डालूँ तो आपको वेबसाइट पे जाकर ट्यूटोरियल्स खोजने हैं और, और यहाँ पर आपको टेक्स्ट ट्यूटोरियल और जो सोर्स कोड है वो आपको मिल जाना है। तो यहाँ पर आप लोग पॉलीमॉर्फिज्म का कोड अगर देख रहे हो तो वो यहाँ पर है, आप यहाँ क्लिक करके कॉपी कर सकते हो और इस तरह से पेस्ट कर सकते हो। मतलब मैं बस बता रहा हूँ आपको, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अभी मैं यहाँ पर नया कोड डाल रहा हूँ क्योंकि मैं आपको सिखाने वाला हूँ यहाँ पर पॉइंटर्स टू डिराइव क्लास। चलो पॉइंटर्स टू डिराइव क्लास के कॉन्सेप्ट को थोड़ा समझ लेते हैं। और मैं आप लोगों को यहाँ पर बस आप लोगों का अटेंशन रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, क्योंकि ये जो कॉन्सेप्ट है पिछले 2-3 वीडियो से जो हमने स्टार्ट किए हैं वर्चुअल फंक्शंस वाले और पॉलीमॉर्फिज्म वाले, मैं आप लोगों को बताता हूँ कहाँ से मैं बात कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ से, जहाँ से हमने this pointer और पॉलीमॉर्फिज्म की बात शुरू करी है। तो यहाँ पर आप लोगों ने थोड़ा सा ध्यान ज़्यादा देना है, क्योंकि इससे पहले जो हमने किया था वो बहुत ज़्यादा एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड था, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पर स्ट्रेट फॉरवर्ड ये भी लगेगा, बट थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप लोग ध्यान दो, और आप ध्यान दोगे तो डेफिनेटली समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग पॉइंटर्स की बात करते हैं। देखो पॉइंटर्स के जो बेसिक थे वो तो अब हमें समझ में आ गए, हम यहाँ पर पॉइंटर्स को एक क्लास के ऑब्जेक्ट से भी हम पॉइंट कर सकते हैं, ये समझ हमने ले ली थी, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग देखेंगे कि जो पॉइंटर हमारा बेस क्लास का बना होता है, जैसे मान लो मैंने एक क्लास बनाई जो कि बेस क्लास है, ठीक है, मैं यहाँ पर लिखूँगा क्लास बेस क्लास, ठीक है, और मान लो उसके बाद मैंने एक दूसरी क्लास बनाई डिराइव्ड क्लास, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा क्लास डिराइव्ड क्लास, और मैं इस क्लास को क्या करूँगा, मैं इस क्लास को इनहेरिट करूँगा पब्लिकली, किससे, बेस क्लास से। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पब्लिक बेस क्लास, ठीक है। तो ये डिराइव्ड क्लास बनी है बेस क्लास से। अब अगर मैंने एक पॉइंटर बनाया, ध्यान से सुनना, बहुत ही ध्यान से, बिल्कुल आपको इधर उधर भी नहीं देखना है, स्क्रीन पे फोकस करना है और मेरी बात को सुनना है। जो पॉइंटर अगर मैंने बनाया एक, जो कि एक बेस क्लास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहा है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, नहीं है ना अभी तक कोई दिक्कत। मैं एक पॉइंटर बना सकता हूँ जो कि बेस क्लास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहा है, लेकिन उससे पहले मुझे बेस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। ज़रूरी नहीं है, मैं एक बेस क्लास का पॉइंटर भी बना सकता हूँ। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बेस क्लास पॉइंटर, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। मैंने एक पॉइंटर बनाया जो कि क्लास बेस क्लास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट करेगा, ठीक है। तो ये है जो मेरा बेस क्लास पॉइंटर है, pointer to class base class type object, यानी कि इसका जो ऑब्जेक्ट बनने वाला है उसको पॉइंट करेगा ये बेस क्लास का पॉइंटर, ठीक है। तो चलो एक काम करते हैं, बेस क्लास का एक ऑब्जेक्ट बना देते हैं ओ बी जे वन, ठीक है। बना दिया मैंने ऑब्जेक्ट, कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी तक, बिल्कुल सब कुछ हमने पढ़ा था वही किया है मैंने। एक डिराइव्ड क्लास भी बना देते हैं, ठीक है, और यहाँ पर इसको ओ बी जे डिराइव्ड कर देता हूँ, इसको इसको ओ बी जे बेस कर देता हूँ, थोड़ा समझ में आएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, मैं बना सकता हूँ डिराइव्ड क्लास का ऑब्जेक्ट भी, ठीक है। लेकिन अब मैं जो करने वाला हूँ वो आप लोग देखना मैं क्या करूँगा। मैं बेस क्लास के पॉइंटर को पॉइंट करा दूंगा डिराइव्ड क्लास के ऑब्जेक्ट से। यहां पर आपको समझना है, अब ये मैंने क्या कर दिया, पहले मैंने जो ये पॉइंटर बनाया था, मैंने कहा था कि ये पॉइंटर पॉइंट करेगा बेस क्लास के ऑब्जेक्ट से, और मैंने क्या किया, मैंने इस पॉइंटर को पॉइंट करा दिया डिराइव्ड क्लास के ऑब्जेक्ट से। तो क्या ये एरर थ्रो करेगा? नीचे कमेंट में आप लोग मुझे बताओ लिखकर, क्या ये एरर थ्रो करेगा, हाँ या ना। सिंपल सा आपको बताना है मुझे, हाँ या ना लिखकर। और थोड़ा सा मैं क्लास को कंप्लीट कर देता हूँ, उसमें थोड़ा बहुत डाल देता हूँ मसाला, और मैं यहाँ पर एक पब्लिक लिखता हूँ, यहाँ पर इंट var वन लिख देता हूँ, फिर एक वॉइड डिस्प्ले बना देता हूँ, और यहाँ पर सी आउट लिख देता हूँ, और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ displaying base class variable var one, और यहाँ पर मैं var वन लिख देता हूँ, var वन और एंड एल सेमी कॉलन। आप लोग सोचो और मुझे बताओ, मैं रन करने वाला हूँ क्योंकि इसके बाद। और सिमिलरली मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ var base, थोड़ा मैं नाम ऐसे रखना चाहता हूँ कि क्लैरिटी रहे कि मैं क्या कर रहा हूँ। मैं यही चीज़ को जो है यहाँ पे कॉपी कर दूँगा नीचे, बस बेस को मैं करता हूँ डिराइव्ड, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक टैब दे के वैर डिराइव्ड कर दूँगा, कॉपी करा इसको, वैर डिराइव्ड कर दिया, और यहाँ पर वैर बेस, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, इसको रन करने वाला हूँ, ठीक है। और इसके डिस्प्ले में मैं एक चीज़ और कर देता हूँ, डिस्प्लेइंग यहाँ डिराइव क्लास कर देता हूँ, यहाँ वैर बेस कर देता हूँ, ठीक है। तो मैंने बेस क्लास को प्रिंट किया, बेस क्लास का ये जो वेरिएबल था इसको प्रिंट किया और डिराइव क्लास के वेरिएबल को प्रिंट किया। मैं इस प्रोग्राम को रन करने वाला हूँ गाइज, मुझे बताओ नीचे कमेंट में कि क्या ये प्रोग्राम एरर थ्रो करेगा या नहीं करेगा, ये बताना है आपको, ठीक है। मुझे बताओ नीचे कमेंट में, मैं वेट कर रहा हूँ। और हाँ, रन करने से पहले मैं यहाँ पर सेमी कॉलन लगा लेता हूँ। अब लोग ये ना बोले कमेंट में कि यार सेमी कॉलन नहीं लगाया था आपने क्लास के बाद, इसलिए रन नहीं होगा, एरर थ्रो करेगा, वो नहीं। अब बताओ ये एरर थ्रो करेगा या नहीं करेगा सेमी कॉलन लगाने के बाद। अगर आपने आंसर दे दिया है तो उसी का रिप्लाई करके आप आंसर चेंज कर सकते हो। चलो I hope कि आपने जो है रिप्लाई दिया। मैं यहाँ पर नीचे कमेंट आपके ज़रूर देखूंगा बाद में, लेकिन अभी मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ। और ये देखो, ये प्रोग्राम ने बिल्कुल भी एरर थ्रो नहीं किया। तो इसका मतलब क्या है, इससे साबित ये हो जाता है कि आप ऐसा कर सकते हो। तो क्या ये लीगल है? क्या बेस क्लास का पॉइंटर डिराइव क्लास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर सकता है? क्या ये परमिटेड है C प्लस प्लस में? हाँ, ये परमिटेड है। और यही इस वीडियो का मुद्दा है कि आपका बेस क्लास का पॉइंटर डिराइव क्लास के ऑब्जेक्ट से पॉइंट कर सकता है, और ये एकदम लीगल है C प्लस प्लस के अंदर, ठीक है। लेकिन बिहेवियर क्या होगा फिर उस पॉइंटर का, किस तरह से चीज़ें होंगी, क्या डायनामिक्स होंगी, मैं आपको बताता हूँ। बेस क्लास का पॉइंटर अगर आपने एक डिराइव क्लास से पॉइंट करा दिया तो वो एक डिराइव क्लास से पॉइंट कर जाएगा, यानी कि इस केस में वो डिराइव क्लास से पॉइंट कर जाएगा। लेकिन अगर आप कोई भी फंक्शन उसका कॉल करोगे, जैसे मान लो मैं डिस्प्ले कॉल करूँगा उसका, तो क्या होगा, वो डिस्प्ले फंक्शन डिराइव क्लास का कॉल नहीं होगा, वो बेस क्लास का ही कॉल होगा, क्योंकि वो पॉइंटर बेस क्लास का है। इसे कहते हैं लेट बाइंडिंग, यानी कि वो बाइंड करेगा इस फंक्शन से, इस फंक्शन से बाइंड नहीं करेगा, क्योंकि ये पॉइंटर है बेस क्लास का। तो ये C प्लस प्लस का रूल है कि अगर आपका बेस क्लास का पॉइंटर है, आपने अगर उसको डिराइव क्लास से भी पॉइंट करा दिया, ध्यान से सुनना इस बात को और पीछे कर करके सुनना अगर नहीं समझ में आए तो, अगर आपने बेस क्लास के पॉइंटर को डिराइव क्लास से भी पॉइंट करा दिया तो आप अगर उस पॉइंटर की सहायता से डिस्प्ले फंक्शन रन करोगे तो बेस क्लास का रन होगा। तो चलो इसका डेमोन्स्ट्रेशन देख लेते हैं, बातें बहुत हो गई, ठीक है। चलो तो यहाँ पर हमने क्या किया, अभी पॉइंटर को पॉइंट करा दिया। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ pointing to derive class, pointing Base class pointer to derive class. मैंने बेस क्लास के पॉइंटर को डिराइव क्लास से पॉइंट करा दिया, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर जो हमारा बेस क्लास का पॉइंटर है, बेस क्लास का जो पॉइंटर है, मैं एक काम करता हूँ, मैं एक्सेस करने की कोशिश करता हूँ। क्या मैं बेस क्लास के पॉइंटर से एक्सेस करने की कोशिश करता हूँ वैर बेस को? क्या मैं कर सकता हूँ? हाँ मैं कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर इस तरह से लिख दूंगा var base is equal to मान लो थर्टी फोर किया, मैं डायरेक्टली भी दे सकता हूँ क्योंकि ये पब्लिक है, ठीक है। और अगर मैं इसको रन करूँ तो मुझे एरर नहीं मिलेगा, ठीक है। लेकिन मुझे एरर मिल रहा है क्योंकि मैंने नाम सही से नहीं दिया जाए, तो मुझे वैर बेस लिखना चाहिए ना कि बेस, ठीक है। तो मैं वैर बेस लिखूंगा तो मुझे एरर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अगर मैंने इसके वेरिएबल को डायरेक्टली एक्सेस करने की कोशिश करी तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो मैंने इसकी वैल्यू को उठा के चौंतीस कर दिया, ठीक है। अब क्या होगा, अब ये क्या कर रहा है, ये बेस क्लास का जो पॉइंटर है, मैंने कहा वैर बेस को चौंतीस कर दो, तो ये वैर बेस की वैल्यू को चौंतीस कर देगा, ठीक है। तो अगर मैं डिस्प्ले अभी रन करूँ तो मुझे दोनों वैल्यूज़ दिखेंगी या सिर्फ एक वैल्यू दिखेगी? तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था, मैं यहाँ पर आपको करके दिखाता हूँ। बेस क्लास पॉइंटर का डिस्प्ले कर दो रन और प्रोग्राम को कर दो रन, ठीक है। तो आप लोग देखो ये बेस क्लास के जो डिस्प्ले फंक्शन है उसको रन कर रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर नीचे बेस क्लास का डिस्प्ले फंक्शन जो है ये रन कर रहा है। ये बेस क्लास का क्यों रन कर रहा है? क्योंकि ये ऑब्जेक्ट जो है वो तो डिराइव्ड क्लास का है, लेकिन पॉइंटर बेस क्लास का है। तो जो पॉइंटर जिस टाइप का होता है उसका जो यहाँ पर फंक्शन है उसके साथ ये बाइंड करता है, इसे बोलते हैं लेट बाइंडिंग, ठीक है। तो I hope कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या मैं डायरेक्टली इसको रन कर सकता हूँ, क्या मैं डायरेक्टली इस डिस्प्ले को रन कर सकता हूँ और मैं क्या डायरेक्टली इस वैर डिफाइंड को एक्सेस कर सकता हूँ? तो करा के देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पर अभी क्या करूँगा कि इसको यहाँ पर वैर डिराइव्ड को एक्सेस करने की कोशिश करूँगा और आप लोगों को यहाँ पर दिखाऊंगा कि ये नहीं कर सकते हम, ये वैलिड नहीं है। अगर आपने एक बेस क्लास का पॉइंटर बनाया और आपने डिराइव्ड क्लास से पॉइंट करा दिया तो सिर्फ आप बेस क्लास से जो इनहेरिट हुई हैं जो प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स उन्हीं को एक्सेस कर सकते हो। तो ये अभी मैं रन करूँगा प्रोग्राम तो ये एरर थ्रो करेगा। देखो ये कह रहा है class base class has no member var derived, ठीक है। तो यहाँ पर ये पॉइंटर ही बेस क्लास का है, तो ये जो डिस्प्ले फंक्शन है ये रन तो इसका हो रहा है, लेकिन अगर मैं ये वैर डिराइव्ड करने की कोशिश कर रहा हूँ तो ये मुझे नहीं मिल पा रहा है और मैं इसको जो है आ, सेट नहीं कर पा रहा हूँ एक सौ चौंतीस थे। तो ये क्या करेगा, will throw an error, ठीक है।
तो मैं जो यहाँ पर पॉइंट्स बोल रहा हूँ आप उसको पीछे कर कर भी सुन सकते हो, क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड ये लग सकता है आपको, क्योंकि यहाँ पर ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं पहली बार जब आप सुनोगे तो आपको लगेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, ये क्या है, वो क्या है, बट जैसे जैसे आप काम करोगे आगे वर्चुअल फंक्शंस हम देखेंगे, फिर आप इंप्लीमेंट करोगे, तब आपको उसकी ब्यूटी समझ में आएगी, अच्छा ये इसलिए बना था, इसलिए होता है, ठीक है। तो अभी आप कॉन्सेप्ट को सिर्फ ग्रास्प करो। तो यहाँ पर हमने क्या किया कि बेस क्लास का जो पॉइंटर था उससे हमने डिराइव क्लास की प्रॉपर्टी को एक्सेस करने की कोशिश करी और वो जो है काम नहीं किया। हमें यहाँ पर क्या मिला, एरर, हमको मिल गया एरर, ठीक है। तो I hope कि आपको ये चीज़ जो है समझ में आ गई होगी। मैं इसको चेंज भी कर सकता हूँ, चौंतीस से कुछ और कर सकता हूँ। अगर मैं इसको यहाँ पर इस तरह से चौंतीस से चौंतीस सौ कर दूँ तो मुझे जो वैल्यू है वो चौंतीस सौ मिल जाएगी, ठीक है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर पहले चौंतीस फिर चौंतीस सौ और डिस्प्ले फंक्शन बेस क्लास का ही रन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जो बेस क्लास का पॉइंटर था उसको बेस क्लास से पॉइंट करा के जब हमने रन किया तब हमने देखा डिस्प्ले जो है वो बेस क्लास का ही रन हो रहा है। अगर हमारा जो बेस क्लास का पॉइंटर है वो डिराइव क्लास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहा है, उसके बाद भी बेस क्लास का ही डिस्प्ले जो है वो रन हो रहा है। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक और काम करता हूँ जो कि बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड होगा। मैं एक और स्ट्रेट फॉरवर्ड काम कर सकता था कि मैं बेस क्लास का पॉइंटर बेस क्लास के ऑब्जेक्ट से ही पॉइंट कराता, तब तो ऑब्वियस सी बात है कि डी वाला डिस्प्ले ही रन होता है क्योंकि डिराइव क्लास का कोई रोल नहीं होता वहाँ पर। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं यहाँ पर बना रहा हूँ डिराइव क्लास का एक पॉइंटर। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, एग्जैक्टली जैसे मैंने बेस क्लास का पॉइंटर बनाया था, मैं डिराइव क्लास पॉइंटर एक बना रहा हूँ और मैं इस डिराइव क्लास पॉइंटर को पॉइंट कराना चाहता हूँ किससे, मैं इसको पॉइंट कराना चाहता हूँ एक डिराइव क्लास के ऑब्जेक्ट से। तो मैं O B J underscore derive से इसको जो है पॉइंट करा दूंगा। अब मैंने क्या किया कि इस पॉइंटर को मेरे डिराइव क्लास के ऑब्जेक्ट से पॉइंट करा दिया। अब अगर मैं यहाँ पर डिराइव्ड क्लास पॉइंटर से एक्सेस करूँ अपना वैर डिराइव्ड, शायद मैंने वैर डिराइव्ड के नाम से बनाया था if I am not wrong, yes var derived, और मैं उसको 98 करूँ और उसके बाद डिराइव्ड क्लास पॉइंटर का मैं डिस्प्ले कुछ इस तरह से रन करूँ और इस प्रोग्राम को रन करूँ, तो आप लोग देखो कि इसने क्या किया। इसने यहाँ पर displaying base class variable var base चौंतीस सौ, displaying derive class variable var derive 98। इसने यहाँ पर क्या किया, इसने सबसे पहले तो इसने क्या किया कि ये जो पॉइंटर था मेरा जो कि डिराइव क्लास से पॉइंट कर रहा था, इसने देखा कि ये कौन से टाइप का पॉइंटर है, तो इसको पता चला कि यार ये डिराइव क्लास का पॉइंटर है, हाँ ये डिराइव क्लास का पॉइंटर है, तो इसने इस फंक्शन से बाइंड कर दिया।
तो अब यहाँ पर जिस तरह से मैंने derive class pointer var derive लिखा है, उसी तरह मैं यहाँ पर var बेस भी लिख सकता हूँ। और उसको मान लो मैं 9448 करूँ तो यहाँ पर मुझे जो डिस्प्ले फ़ंक्शन है वो 9448 और 98 मुझे दिखा देगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो बाइंडिंग थी वो किस फ़ंक्शन से हुई? वो इस वाले फ़ंक्शन से हुई, इस वाले फ़ंक्शन से। और यहाँ पर जो बाइंडिंग हुई वो किस फ़ंक्शन से हुई? ये वाले फ़ंक्शन से हुई। क्या मैं पहले से प्रोग्राम देख के बता सकता था किससे बाइंडिंग होगी? यस, ऑब्वियसली मैं एक प्रोग्राम का आउटपुट पहले से देखकर बता सकता हूँ, लेकिन जो बाइंडिंग होती है एक्चुअल में जो असाइन होता है फ़ंक्शन इसको कंपाइलर के द्वारा कि तुम ये वाला फ़ंक्शन रन करोगे, ऑब्जेक्ट बेस और ऑब्जेक्ट डिराइव, तुम ये वाला फ़ंक्शन रन करोगे, ये चीज़ होती है रन टाइम पर, और इसी को कहते हैं रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म, कि रन टाइम में डिसीजन लिया जा रहा है कि डिस्प्ले नाम का एक जो फ़ंक्शन है जिसकी बहुत सारी डेफिनेशंस है वो कौन सा वाला कॉल होने वाला है। तो नाम तो यहाँ पर एक ही था, लेकिन इसकी डेफिनेशंस यानी कि काम बहुत सारे थे, और हमने रन टाइम में डिसाइड किया कि कौन सा वाला रन होने वाला है, ठीक है। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था, थोड़ा सा, बट मैं बोलूँगा दोबारा देखो इस वीडियो को, ये वीडियो एक बार में नहीं चलेगा, ये वीडियो सबको दोबारा देखना है और समझना है, और एक एक बात को समझना है कि मैं यहाँ पर क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, इस प्रोग्राम को रन कर करके देखना है, क्योंकि तभी आप लोग जो है अच्छी तरह से इसको समझ पाओगे। आई होप कि ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं ये आपके क्लियर होते जा रहे हैं, और उसी के साथ साथ आपने ये प्लेलिस्ट भी एक्सेस कर ली है, क्योंकि ये प्लेलिस्ट अगर आपने कोर्स पूरा एक्सेस नहीं किया है तो आप स्टेप बाय स्टेप शायद ना सीख पाएँ। इस कोर्स का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए आपको ये पूरी प्लेलिस्ट एक्सेस करनी पड़ेगी। तो मैं इसीलिए बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ, जो नए लोग हैं उनके लिए मैं बताता हूँ स्पेशली कि आप लोग प्लेलिस्ट को एक्सेस करें और बुक मार्क कर लें, क्योंकि अगर आप बुक मार्क करके ऊपर रखेंगे यहाँ पर तो एक तरह से आपका रिमाइंडर का काम करेगा कि आपको C प्लस प्लस सीखनी है। और यहाँ सेव प्लेलिस्ट पर भी आप क्लिक कर दें ताकि ये प्लेलिस्ट आपकी अपनी बन जाए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.